इस विद्या में आपको कोई भी अनुमान से काम करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। तो ये जो चक्र है ये अपने आप में संपूर्ण लपेटे हुए है कि भाई आपको जो चीज चाहिए जिंदगी में, इंसान को क्या-क्या चाहिए होता है, आपका व्यापार, आपकी हेल्थ, आपकी किस्मत, आपकी जो भी आपको डिजीजेस आएंगी, मतलब जो भी हम जब तक हम इस शरीर में सांस ले रहे हैं, हमें जो भी प्रॉब्लम हम फेस करते हैं वो सारी प्रॉब्लम्स हम इस चक्र से देख सकते हैं। अब जो लास्ट हमारा वेबिनार हुआ था उसमें आम, सवाल किया गया था कि भाई हम देख तो लेंगे, इसका इलाज कैसे करेंगे। इलाज के लिए आप लोग ये जो पद्धति है ये it's an add on service कि भाई आपको कुछ समझ नहीं आ रहा, आप बाकी किसी विद्या से देखने की कोशिश कर रहे हो लेकिन आपको कुछ क्लैरिटी नहीं मिल रही है, आप अपने में थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे हो कि भाई क्या होगा, हम ये बोलें या ये बोलें, इसका नतीजा क्या निकलने वाला है इस सामने वाले इंसान पे, इस इवेंट जो घटेगी उसमें इसको क्या होगा, तो वो सारी चीजें जो है वो आप एसबीसी से देख सकते हो और सीधा सीधा बोल सकते हो कि भाई आपको यहाँ नुकसान होगा। अब उसकी जो इलाज है वो तो आपको बाकी पद्धतियों से भी मिल जाएगा, क्योंकि महादेव जी ने, भोले शंकर ने हमें इस इस गुप्त चक्र को बताया है, इसको देखना, इसको समझना, इसको पढ़ना सिखाया है। उन्होंने ये नहीं कहा कि भाई ये चक्र में अगर ये आ रहा है तो आप ये कर दो। वो तो बाकी जो हमारी जो रेमेडियल पार्ट है, जिसको हम कहीं ना कहीं अपने जो हमारे हिंदू शास्त्र हैं उसमें बहुत सारी चीजें अवेलेबल हैं, तो आप इससे अपने क्वेश्चन का आंसर लेके उसको हल कर सकते हैं। बाकी जो आपके पास रेमेडीज हैं, चाहे आप लाल किताब की रेमेडी करवाएं, चाहे आप उनको वैदिक की रेमेडी करवाएं, रेमेडीज का तो आजकल भरमार है हमारे पास। हम लोग इतने पावरफुल समझते हैं अपने आप को, हर एस्ट्रोलॉजर की भाई हमारे पास कोई आएगा, अरे हम कर देंगे ठीक, आ जाओ। नहीं, हमारे पास इंसान की किस्मत बदलने की ताकत नहीं है, हमारे पास इंसान को किस्मत का रास्ता दिखाने की खाली परमिशन है। पावर एंड परमिशन दोनों पी से स्टार्ट होते हैं, लेकिन इन दोनों का मतलब बहुत अलग होता है। तो जो लोग इस कोर्स को पढ़ना चाह रहे हैं या जो लोग इस कोर्स को आगे करना चाह रहे हैं, सिखाया तो उनको फुल एक्सप्लेनेशन, फुल डेडिकेशन से जाएगा, मगर अगर वो ये सोच कर आ रहे हैं कि यहाँ पे उनको कोई ऐसी गुट्टी मिल जाएगी या उनको कोई ऐसी घोल मैं दे दूंगी कि भाई आप ये पढ़ लें, ये पूरा का पूरा चक्र आपको अच्छे से समझ में आएगा। And it's not very difficult, आपके लिए कुछ भी ऐसा डिफिकल्ट नहीं होगा कि भाई जिसको आप ना समझ पाओ। और जो हमारी क्लासेस चलेंगी उसमें हम एक एक टॉपिक को कवर करेंगे। टॉपिक जो हमारे रहेंगे उसको मैं एक बार आपके साथ शेयर कर देती हूँ कि भाई वो क्या टॉपिक रहेंगे। पहला जो हमारा दो क्लासेस होंगी उसके अंदर हम पढ़ेंगे sarvatobhadra chakra का स्वरूप, उसमें हमारी पंचशालक आएंगी, उसमें हमारी ग्रह गति आएगी, उस पे वेद आएंगे, नक्षत्र वेद आएगा, उसमें पंचशालक वेद का फल आएगा कि भाई क्या अगर आपका ये चीज वेद में आ रहा है तो क्या फल निकलता है इसका। फिर हमारी जो थर्ड क्लास रहेगी उसमें हम ग्रहों का गोचर के बारे में पढ़ेंगे। भाई ग्रह का गोचर है तो उसका क्या वेद है, क्या फल है। यानी हम जब ट्रांजिट देखते हैं आजकल तो हम सिर्फ अपना अनुमान लगाते हैं बाकी विद्याओं से, अरे हाँ जैसे कि लोगों ने, बहुत महारथियों ने बोला है कि भाई जब शनि मीन राशि में जाएगा तो जी ये होगा वो होगा। नहीं, जब उसका मीन राशि में वो जाएगा, कहाँ पे वेद होगा, कब कब किस नक्षत्र पे वेद होगा, तब रिजल्ट्स आने के चांसेस हैं। वो समय, वो दिन, वो महीना, वो घंटे आप sarvatobhadra chakra से देख सकोगे। फिर जो आपकी सिक्स्थ क्लास होगी, सिक्स सेवन एट नाइन जो क्लासेस चलेंगी वो थोड़ा सा आ, एक टॉपिक जो मेन टॉपिक उसका रहेगा वो रहेगा जन्म, संपत, विपत, नक्शा, नक्श, नक्षत्र का एक्सप्लेनेशन का, कि भाई जब हम तारा चक्र देखते हैं, चंद्रमा का तारा चक्र होता है, चंद्रमा तो है आपका हर डेढ़ दो दिन में नए नक्षत्र पे गोचर करता है। तो जब आपका जन्म से जो नक्षत्र आपको मिला है उस नक्षत्र के मुताबिक चंद्रमा का गोचर आपके लिए कैसा रहेगा उसमें आपको ये बताया जाएगा। 27 नक्षत्रों का वेद फल आपको समझाया जाएगा, मृत्यु भाग आपको समझाया जाएगा, लगन चंद्र और शुभ अंश क्या होते हैं वो बताए जाएंगे, एसएमटी पढ़ाया जाएगा, उपग्रह पढ़ाया जाएगा, लता जब ग्रह निकलता है किसी नक्षत्र को छोड़ के तो उसका इफेक्ट जिसको हम अर्थक्वेक वाइब्रेशंस कहते हैं वो कहाँ कहाँ महसूस होती हैं। फिर उसके बाद जो है आपको आ, शेयर बाजार के बारे में कि भाई आप इससे शेयर बाजार की ऊंचाई या मंदी कैसे देख सकते हो वो बताया जाएगा। कौन सी राशि, ग्रह, नक्षत्र किन किन वस्तुओं से रिलेटेड है शेयर मार्केट में, कौन सा कमोडिटी से रिलेटेड है वो बताया जाएगा। फिर इसके अंदर एक पार्ट आता है जिसमें हम कहते हैं प्रश्न ज्योतिष, जिसको हम प्रश्न ज्योतिष कहते हैं, वो बताया जाएगा। काल पुरुष की कुंडली का फलादेश कैसे करना है, क्योंकि जब काल पुरुष की कुंडली है तो उसमें हम अश्विनी नक्षत्र से चलते हैं। फिर इस इसी विद्या का एक और पार्ट आता है जिसको हम कहते हैं मुहूर्त, कि भाई आपने किसी चीज का मुहूर्त निकालना है तो वो मुहूर्त कैसे निकालेंगे वो बताया जाएगा। अब एक इसके अंदर मैंने एक एक्स्ट्रा आपके लिए पॉइंट जोड़ा है, जिन लोगों को केपी आती है तो वो जो लास्ट की दो क्लासेस होंगी, जब हम ये पूरा एसबीसी पढ़ चुके होंगे तो हम इसको केपी से कैसे रिलेट करेंगे वो आपको एक एक्स्ट्रा बोनस हम लास्ट की दो क्लासेस में देंगे। हर क्लास में जब भी हम कोई टॉपिक कवर करेंगे तो हम जितने स्टूडेंट्स होते हैं उनके चार्ट्स लगा के sarvatobhadra chakra चक्र पे प्रैक्टिकल भी करवाते हैं, इससे ताकि आपको क्लियर हो जाए कि भाई जो आप देख रहे हो, समझ रहे हो तो वो कैसा है, क्या वो ऐसा ही होगा, क्या क्या चेंजेस हो सकते हैं उसमें। यानी इसमें आपको खाली थ्योरी नॉलेज नहीं, हम प्रैक्टिकल साथ साथ में करते चले जाते हैं। एक सेकेंड होल्ड कीजिएगा।
अब आप लोगों में से कुछ लोगों के नाम मैंने ग्रुप में देखे हैं, बट, uh, कुछ लोगों के नाम मैंने ग्रुप में नहीं देखे। जिन्होंने कोर्स ज्वाइन किया है वो प्लीज, uh, हैंड रेज कर ले। हाँ जी आलोक जी, आपका नाम मैंने देखा है। पुष्पा जी आप तो हम मेरे साथ बहुत टाइम से हो तो ओके। आ, सं-, संधू जी आप वही हो ना जो लाल किताब भी करी थी मेरे साथ?
गुड मॉर्निंग मैम। हाँ जी, केपी भी करी थी, लाल किताब भी करी थी।
ठीक है
बहुत कोर्स किए आपके साथ मैंने।
जी। प्रैक्टिस कर रहे हो लाल किताब?
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल।
गुड, कैसे रिजल्ट्स हैं?
अच्छा है मैम, एक्यूरेट।
Okay good. Vinay ji आपने कौन सा कोर्स किया था?
मैम मैंने रिकॉर्डिंग ली थी आपकी लास्ट अभी तीन चार महीने पहले ना, यहाँ से लास्ट जो आपने कोर्स करा था, तो उससे आगे अब कंटिन्यू करने के लिए किया।
ओके, कौन सी रिकॉर्डिंग थी?
आप एसबीसी की मैम।
अच्छा ओके ओके,
मैंने आपसे क्वेरी भी एक दो पूछी थी व्हाट्सएप पे ना।
हाँ हाँ हाँ, ओके करेक्ट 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 जी।
जी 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 जी।
तो आपको एसबीसी थोड़ा समझ में आया?
हाँ जी, हाँ जी, थोड़ा सा आया जी।
ठीक है ओके। अनुराधा जी आपने कौन सा कोर्स, अच्छा आपने अभी यही कोर्स ज्वाइन किया।
मैम मैंने नहीं मैम, मैंने आपसे कोटा चक्रा किया था मैम।
अच्छा हाँ, कोटा चक्र प्रैक्टिस कर रहे हो?
जी मैम, बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा कराते हो मैम आप।
थैंक यू। चलें, आ, किशोरी लाल जी से तो मुझे पूछने की जरूरत नहीं है क्योंकि उनका नाम तो मैं हर अपनी क्लास में पढ़ती पढ़ती हूँ। तो जो लोग नए हैं आ, उनके लिए।
And Neeti ji, I am Suresh. Sorry to interrupt you.
हाँ जी,
Uh, I think you can see me also. Okay.
हाँ जी, हाँ जी।
Uh, uh, for me, I am from Hyderabad. I cannot understand much uh, in Hindi.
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 Okay.
Uh, uh, I want actually learn Sarvatobhadra Chakra. I learned uh, astrology 3 years from Mysore Raja Vamsha Paramparak. 3 years I learned uh, like uh, Pravesha, Pragna, Acharya. And 4 years I have been doing research. Uh, but in South, we don't use much Sarvatobhadra Chakra. But theoretically, I, wa-, I understand some extent. Uh, but I'm practicing also. Uh, I'm a professional astrologer. I give interviews in TVs and all. I have just recently started my own, um, YouTube channel also. Uh, but, uh, one thing which I want to really learn is that Sarvatobhadra Chakra. Uh, so if you help me, for me, I can understand some extent Hindi, but not that much.
Okay, see the, the anyway, the PDF will be in English.
Uh,
And uh, wherever I, I have uh, Hindi English students in any of my class, I explain in both the languages.
okay. Thank you. Thank you, Dr. Mike. Thank you. Thanks a lot.
Yeah.
So I really want to learn, uh, not learn, I want to master on that first. Uh, and also since I'm a practice practitioner, every day I will handle uh, many clients, uh, diverse cases to homas to yagnas to and all. I, I, I will share you maybe in course of time my uh, interviews, whatever I given, um, I, Rasi phalas, monthly phalas, all that. But we we follow South pattern, but we don't use Sarvatobhadra Chakra, but I want to learn. That's what my, if you really enlighten me on that, maybe by extra special care or classes, I don't know what way you can do, so that this uh, authentic knowledge I want to give to people and share and help them to achieve their dharma, the kama, moksha. Life should be the effortless journey. I want to help them in the Vedic aspect. That is what my life mission. And moreover, this precious knowledge cannot go buried by future generations. We want to bring it out and uh, bring this is not a superstition, it is a perfect science. Uh, that's what all uh, passion I'm doing it. And by, by that time, I am also software engineer. I work for MNC company.
Okay, good. Good to know your profile. Um, for, uh, see, whenever I teach any course, all my students know that I teach with all my heart. So there is nothing which I can give personally or I will not give in the group. Whatever is in the course, the theoretical part, practical part, I make sure that each one of my students leave with the knowledge. They should not go blank-headed and go out and say, oh, I did not learn anything. I did the class from her and I did not learn anything. So I make sure that, you know, everything is clear. The time, uh, which time which we uh, select for the course, uh, it's always happens uh, that, you know, after the, in, during the course, we increase two or three days extra if in, there is a problem coming in of any of the topics which is not understood by the student.
Yeah, thank you.
So I don't run with the course. It's my duty to give you the full knowledge. If I'm teaching something, I have to deliver fully to you. So whatever I know uh, about Sarvatobhadra Chakra, I, it will be given to you.
Okay.
And of course, when we'll be doing the practical with each in the each class with the same topic, I'm sure it becomes very easy to learn and, you know, people can understand easily.
So it is a weekly two days, two months duration. Am I right?
Yes, yes.
Okay, okay. Uh, this it's already running batch. This is third third batch.
No, no, yeah, this is the second batch.
I think third.
This is the second batch.
Uh, uh, no, no, for this this is the second class. I mean, am I right?
No, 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 no. We haven't started.
Because
We haven't started any class yet.
Oh, Sarvatobhadra Chakra, we are going to start, am I right?
Yeah, we are going to start from Navratris. We I didn't want to start in uh, Sharad uh, uh, days, so we postponed the course.
Okay, okay. Thank you, madam. Thank you.
Uh, Ma'am and classes
Probably, probably I will join the uh, session.
Sure, sure. Ji Alok ji.
and classes will be held on which days?
Thank you.
Um, it will be on, wait a minute, I forgot the days. I think Monday and Saturday.
Ma'am Tuesday and Thursday.
नहीं, not Thursday, Anuradha ji, वो चेंज हुए हैं दिन।
Okay ji, okay
हाँ, वो मंडे और सैटरडे की क्लास होएगी।
जी मैम, Okay ma'am.
Okay. और यही सेम टाइमिंग होगा?
हाँ, सेम टाइमिंग होएगा।
मैम अगर आप अ, थोड़ा अ, एक आध घंटा आगे कर सकते हो, पॉसिबल है? क्योंकि अ, फिलहाल तो मैं स्वीडन में हूँ, तो ये टाइम डिफरेंस की वजह से साढ़े तीन घंटे और प- पीछे है स्वीडन तो।
मैं आपके लिए एक काम कर सकती हूँ, बिकॉज मेरा भी स्केड्यूल सारा दिन बहुत टाइट रहता है। सो मैं एक काम कर सकती हूँ कि आप रिकॉर्डिंग सुन लीजिए and then you can message, I will reply immediately in the group जो आपको समझ में नहीं आएगा।
ओके।
और जब आप ज्वाइन कर सको तो एक घंटा तो देखो क्लास तो चलेगी डेढ़ दो घंटा, तो आप एक घंटा लेट ज्वाइन करोगे एटलीस्ट हाफ क्लास आप कवर कर लेना। बाकी जो हाफ क्लास आपकी अगर कभी छूटेगी तो then you message me on the group, I can answer immediately the query.
Okay, या फिर मैम एटलीस्ट आधा घंटा आप आगे कर सकते हो, आठ बजे से मतलब।
I am sorry Alok ji, मेरा हमारा दुबई टाइम क्या होता है कि this is the nine thirty the classes morning में स्टार्ट होती है and then I carry on with my day.
Okay.
So मेरा आगे का पूरा ऑफिस और वो सब uh, हो जाएगा because I am a practitioner, I am a gold medalist in uh, astrology and I deal with very um, uh, high profile clients here. So I really I'm having this two hours in the morning which I give for my classes. मैं ना शाम की क्लास ले पाती हूँ ना मैं दिन में किसी भी वक्त, बट I can, जो भी आपका time difference I understand very well, तो मैं जितनी मेरी, मैं कोशिश करूंगी कि आपकी जितनी मदद हो सके मैं उतना करने की कोशिश करूंगी।
Okay ma'am, thanks. और मुझे एक पूछना था कि आपने अभी ये फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी के बारे में भी बताया था, तो फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी में हम क्या क्या प्रेडिक्ट कर सकते हैं? मतलब इंट्राडे मूवमेंट भी प्रेडिक्ट कर सकते हैं या फिर मतलब एक स्पेसिफिक पीरियड में निफ्टी या बैंक निफ्टी या कोई कमोडिटी कैसे मूव करती है?
देखो, आ, इसके अंदर हम निफ्टी और बैंक निफ्टी और ट्रेडिंग, जैसे लोग ट्रेड करते हैं ना कमोडिटीज में,
हम्म।
गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, क्रूड ऑयल हो गया, अनाज हो गया, जैसे कि वो ट्रेडिंग होती है, वो आप इसमें समझ सकते हो कि भाई ये इस महीने ऊपर जाएगा, इस महीने नीचे आएगा, ठीक है। और दूसरा फिर आप जो शेयर मार्केट है, शेयर मार्केट में मान लो रिलायंस इंडस्ट्री के शेयर्स हैं, आ, किसी के पास हैं, अब वो ये पूछ रहा है कि भाई इस समय तो रिलायंस के शेयर्स ऊपर हैं, तो मैं बेचूं, मैं रखूं, ये ऊपर और जाएगा, मैं वेट करूं, क्या करूं?
ओके। हम्म।
तो वो सारा जो है वो प्रश्न ज्योतिष इससे आता है, उससे आप जवाब दे सकते हो। तो it's a very very clear इनके रूल्स हैं जिससे आपको आराम से समझ में आ जाएगा बेसिकली।
नहीं मैम, मैं ये पूछ रहा था कि हम स्पेसिफिक किसी एक डे का मूवमेंट भी कैप्चर कर सकते हैं या फिर
हाँ हाँ, ऑफ कोर्स आप नेक्स्ट डे का भी मूवमेंट कैप्चर कर सकते हो।
okay. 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 Thank you.
Ji.
Ma'am.
हाँ जी।
अ, मैम नमस्ते, मैं दिनेश बोल रहा हूँ।
हाँ जी दिनेश जी।
मैं ये पूछ रहा हूँ मैम, आपने अभी बताया कि आप कमोडिटी के बारे में सिर्फ आप शेयर के बारे में देख, देख सकते हैं इसमें, या और कुछ भी देख सकते हैं, जैसे म्यूचुअल फंड है या अ, और भी कुछ अ, शेयर।
नहीं देखें, म्यूचुअल फंड के बारे में तो हम इतना नहीं कर सकते बिकॉज उसमें दो चीजें हैं। म्यूचुअल फंड जो होता है वो ऑर्गेनाइजेशन नहीं, इंडिविजुअल से स्टार्ट किया जाता है। जैसे दो पार्टनर्स मिल गए, उन्होंने म्यूचुअल फंड खोल दिया, ठीक है। अब वो जो म्यूचुअल फंड खोला, वो जो जिन्होंने दोनों ने रिलेटेड होएगा ना, और आप उसमें इन्वेस्ट करोगे, वो आपकी कुंडली से कि भाई हम सिर्फ इतने बता सकते हैं आप म्यूचुअल फंड में कि आपने डाला है, आपने इसमें डालो या ना डालो, मतलब इसमें आपको पैसा मिलेगा या नहीं मिलेगा, मतलब ये खाली आपका सक्सेस एंड फेलियर हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं।
जी जी मैम। अच्छा, नहीं आप रिपीट, जैसे सक्सेस, जैसे इसमें ये ल- मान ले कोई म्यूचुअल फंड लिया तो इसमें सक्सेस होएँगे या नहीं होएँगे ये पता लगेगा।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली ये पता चलेगा।
अच्छा, ये बढ़ेगा, ये बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा ये पता चलेगा।
हाँ, मतलब कि ये बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा, या आपने जब देखो जैसे हर इंसान, अब मान लो कि अ, अच्छा भला म्यूचुअल फंड कोई बॉन्ड कोई ऐसा चल रहा था, ठीक है।
जी हाँ जी, हाँ जी।
अब मान लो कि भाई सडनली वो गायब हो गया या वो गिर गया या लोगों का नुकसान हो गया, करेक्ट।
हाँ जी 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 करेक्ट।
अब उसमें क्या प्रॉब्लम होती है जो मैंने देखा है कि भाई आ, जैसे कि मेरे पास कोई क्लाइंट आया, उसने आ, मुझसे पूछा कि भाई आप इस म्यूचुअल फंड में डालो, मैं डालना चाह रहा हूँ। तो मैं उसके चार्ट से देख के उसको बताऊँगी कि भाई आप मत डालो, क्योंकि आपने डाला तो ये हो सकता है आपका पैसे का नुकसान हो जाए। तो अब उसने जब नहीं डाला तो वो बच गया, लेकिन वो म्यूचुअल फंड को <clears throat> हमने ऐसे देखा कि sarvatobhadra chakra पे उस म्यूचुअल फंड के नाम से, क्योंकि इसमें अगर आप देखो, I share the screen again.
अच्छा।
तो स्क्रीन दिख रही है ना?
नहीं कर रहा है, ठीक है। तो उसको बोल दिया है तुम सब मना करता है उधार उधार देने के लिए।
जी मैम।
तो बोला कि बाबू से बात कर, ठीक है। हम्म? तो आपने बात करो, बोला भाई
हाँ, तो इसमें अगर आप देखो
हाँ जी।
उधार करना था तो मैंने।
तो इसमें आपको वो वॉवल्स और अ, सारे अल्फाबेट्स दिए हुए हैं उन्होंने। आवाज जो अक्षर की जो आवाज आती है या या जो मात्राएं हैं वो सारी दी हुई हैं। अब मान लो कि भाई कोई कंपनी है, अ, आप कोई नाम बताएं म्यूचुअल फंड की कंपनी का दिनेश जी।
मोतीलाल है ओसवाल फंड।
हाँ, मोतीलाल। <clears throat> तो उसका जो पहला अक्षर हो गया वो माँ हो गया। ये देखो चालीस नंबर विंडो में एम ए लिखा हुआ है और उसके साथ हो गई ऊ की मात्रा। तो हम ये देखेंगे कि इन अक्षरों पे वेध कैसा है, कहाँ से वेध आ रहा है, कौन से ग्रह वेध कर रहे हैं, तो उस हिसाब से सारी जो है वो इसके प्रिडिक्शंस होती हैं। तो बेसिकली हम जान सकते हैं किसी के भी बारे में, क्योंकि उसका जो नाम है वो सारा इस कोई दुनिया में ऐसा नाम नहीं होगा जो आपको इस sarvatobhadra chakra में नहीं मिलेगा। मतलब जो अक्षर है जो नाम मिले आपको, आवाज, ये सारी जितनी भी आ, हमारी सृष्टि है वो सारी की सारी वाइब्रेशंस पे टिकी हुई है। एक वाइब्रेशन है, एक ध्वनि है। वो जो ध्वनि है वो अक्षरों और स्वरों के मात्र मा, माध्यम से निकलती है। संगीत हो गया, कुछ भी हो गया, हमारे मंत्र हो गए, सब हो गए, वो सब ध्वनि है। हमारी आपस में लोगों से बात करना भी ध्वनि से हम बात करते हैं। तो वो सारी ध्वनि जो है वो सारी sarvatobhadra chakra में अंकित है। अब इसी के बेसिस पे हम हर किसी की ध्वनि को मैच करके देख सकते हैं कि भाई इस पे कैसा वेध है और कैसा इसका रिजल्ट होएगा। आप समझे दिनेश जी?
हाँ जी मैम।
आप समझे जो मैं कहने की कोशिश कर रही हूँ?
हाँ जी, आपने बताया कि जैसे हम वो नाम देखेंगे,
हाँ जी।
हम जैसे उस कंपनी का नाम देखेंगे,
हाँ जी।
वो चालीस वो चालीस नंबर पे जैसे आपने बताया, वो आगे समझ में नहीं आया मैम।
हाँ जी। हाँ, तो देखो मोतीलाल, मोती, मो, ओ, माँ और ओ के मिलके उनका पहला वर्ड बनता है ना।
हाँ हाँ।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
हाँ, तो बस हम उसको दो वर्ड्स पे देखेंगे कि भाई वहां से जो वेद है वो किसका वेद है, मतलब कौन से ग्रह उसको वेद रहे हैं। वेदने का मतलब होता है उसको ब- जैसे अगर आपको याद होगा कि अ, अभिमन्यु कि भाई उसको अंदर गया और उसको काट काट के निकला वो बाहर, लेकिन बाहर का रास्ता उसको पता नहीं था। ऐसे ही ये sarvatobhadra chakra है जो चक्रव्यूह के उस पे बेस्ड है कि भाई आपको पूरे रूल्स एंड रेगुलेशंस बताए जाएंगे और उसके बेसिस पे आप प्रेडिक्शन दोगे।
हाँ जी, नहीं जैसे आपने बताया मोए और टी मोतीलाल, जैसे इसके आगे नहीं बता, आगे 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 नहीं बता, आगे नहीं समझ में आया मैम जैसे।
जैसे माँ और ऊ की मात्रा, ठीक है, ये माँ है फोर्टी नंबर में और थर्टी थ्री में ऊ।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
अब यहाँ पे अगर मान लो कि भाई शनि, अगर अभी इस समय शनि जो है वो हमारे कौन से नक्षत्र में है,
हाँ जी हाँ जी।
आपको पता है शनि कौन से नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं?
नहीं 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 मैम, मैं एक्चुअली बिजनेसमैन हूँ, मैंने ये पहली बार ही किया है ज्वाइन।
हाँ, तो आपने ज्वाइन करी है क्लास?
ये पहले, इससे पहले वाली क्लास जो ली थी ना आपने, वो ज्वाइन करी थी।
ओके, मतलब जो वो हमारा वेबिनार था।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी मैम।
लेकिन मैं एक ही चीज बोलूंगी दिनेश जी, ये आपको तभी समझ में आएगा अगर आपको थोड़ी सी एस्ट्रोलॉजी की हल्की फुल्की नॉलेज है तो,
अच्छा, तो नहीं मैम मैं, अच्छा नहीं समझ में आएगा।
वरना ये नहीं समझ में आएगा। Because ये जो है ये सारा आ, हमारी वैदिक के ऊपर बेस्ड है और इसको आपको समझने के लिए थोड़ा सा बैकग्राउंड ऑफ एस्ट्रोलॉजी आपको आनी ही चाहिए, then only you can understand SBC.
अच्छा नहीं, वो तो मैं सीख लूंगा मैम। मेरा मेरा इसको कोर्स का करने का सिर्फ ये मोटो है कि ना, जैसे मैं ये कमोडिटीज वगैरह में ना ये डालना, मतलब वो डाल के।
एक एक चीज एक चीज और है Dinesh ji, what I have learn from my many many years experience SBC के साथ, अगर आप एसबीसी को गैम्बलिंग के उसमें यूज करने की कोशिश करोगे कि भाई मेरे को फायदा हो जाए, मेरे को नुकसान नहीं हो, तो एसबीसी जो है वो आपको इतना अच्छा वो नहीं देगा और आप पाप और करोगे उसके साथ।
हाँ हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
तो ये जो हमें ये चक्र है, ये बेसिकली एक तरीके का माध्यम है हमें सिर्फ आगाह करना कि भाई आगे आने वाला समय कैसा हो सकता है और वो उसके क्या हमें फल मिल सकते हैं।
अच्छा नहीं मैम, हाँ हाँ जी।
लेकिन अगर हम उसको किसी को इस चक्र को गलत उसमें इस्तेमाल करें कि जैसे आप सिर्फ इसको ट्रेडिंग के लिए इस्तेमाल करना चाहोगे, तो वो थोड़ा सा जो है वो इस विद्या के साथ थोड़ी सी चीटिंग भी होएगी और प्लस आपका भाग्य भी जो है थोड़ा सा वो आ, उसमें आता है।
हाँ जी।
तो बेसिकली ये सिखाता तो सारी चीजें हैं, बट वो साथ में ये भी बताते हैं कि भाई आ, जिस जो आ, आप इसको अपने बेनिफिट के लिए यूज करें, लेकिन वो बेनिफिट जो आपकी जिंदगी पे प्रभाव डालने वाला है।
अच्छा। हाँ जी।
आपको लालच नहीं होना चाहिए कि भाई मैं इसमें से इतना पैसा बना लूं तो ये, ये ऐसा टूल मेरे पास है कि जिस, जिससे मैं बहुत सारा पैसा बना सकता हूँ।
अच्छा, नहीं मैम, मेरा मेरा जो वो है वो गैम्बलिंग के उसमें नहीं है। जैसे मैं एक सिंपली, जैसे कोई आदमी बिजनेस करता है, हैं, मैं सिर्फ इसको अपने मतलब कोई ऐसा वो आपने बताया कि गैम्बलिंग नहीं करूंगा, मतलब गैम जैसे अपना कोई बिजनेस कर, जैसे मैंने कोई म्यूचुअल फंड खरीद लिया, कम्युनिटी खरीद ली, उसमें ये ये सिर्फ देखूंगा कि ये अच्छा रहेगा मेरे लिए नहीं रहेगा, मतलब मेरा ब- वो नहीं है, भाव ये नहीं है कि मेरे साथ में।
वो तो, वो तो अच्छा रहेगा नहीं अच्छा रहेगा उसको जानने के लिए दिनेश जी, आ, ये जो वैदिक है ना, वैदिक एस्ट्रोलॉजी आपको अच्छे से आनी चाहिए इधर तक पहुंचने के लिए, बिकॉज ये बहुत एडवांस एडवांस लेवल का चक्र है।
हाँ जी।
और जिनको नक्षत्र पता है, नक्षत्र में आ, जो पॉइंट्स होते हैं वो पता है, और प्लस हाउसेस, प्लैनेट्स और उनकी डिग्रीज, उनका सब सारी चीजें पता है, उनका मूवमेंट्स पता रहती हैं, वो ही आगे इस एसबीसी को समझ और कर सकते हैं। क्योंकि अगर कोई आ, आप सीख लोगे उससे पहले आपको वैदिक का एक्सपीरियंस जरूर होना चाहिए यहाँ तक पहुंचने के लिए, बिकॉज अदरवाइज आप जो हो ना कोर्स में एकदम आ, वो रह जाओगे कि भाई समझ ही नहीं आया कि हुआ क्या।
हाँ हाँ हाँ, अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ हाँ, नहीं बस मैं ये तो आपने अभी बताया कि ठीक है, इसके लिए पहले वैदिक सीखना पड़ेगा।
जी जी।
अच्छा, और जैसे मैम जैसे आपने बताया, मैंने पूछा था कि इसको कमोडिटीज के लिए यूज करेंगे तो इसको नहीं, ऐसे नहीं कर सकते हैं।
नहीं, इसको देखो कमोडिटीज के लिए हम देख सकते हैं, इसका मतलब देखते, बट ये प्रॉब्लम क्या आती है कि भाई आप जो है इसको सिर्फ कमोडिटीज के लिए देखने के लिए नहीं सीखो तो वो मैंने बहुत लोगों को ऐसे देखा है जिन्होंने सीखने की कोशिश करी just to gain advantage in the share market और ट्रेडिंग में, they never learn SBC because वो विद्या उनको ऊपर से निकल गई और वो गलत ही पड़े रहे। क्योंकि इसको जो है it's like a pure pure science and it's a part which is given to us by our, मतलब कि इतनी बड़ी पावर ने हमें ये कुछ दिया है और इसका हमारे पास फुल टेक्स्ट एंड स्क्रिप्चर्स में अवेलेबल है। तो इसको जो है हमें उन्होंने साफ बोला कि भाई खाली आप इस चीज के लिए यूज नहीं करें तो फायदा नहीं होएगा।
अच्छा अच्छा अच्छा।
इसीलिए ये जो टूल है ये एस्ट्रोलॉजर्स का टूल है, जो बहुत ज्यादा एस्ट्रोलॉजी जानते हैं, डिफरेंट विद्यास जानते हैं, तब वो एसबीसी को, अ, एक, अ, अपना टूल बनाते हैं कि भाई हमारे पास टाइम नहीं होता है, कितनी बार चलते हुए, अ, कॉल्स आती हैं क्लाइंट्स की, तो हमें इमीडिएटली उनको आंसर करना पड़ता है। So this is my that tool कि I am on mobile, I am in my car, I can just look at it and just tell them yes and no, और क्या करना चाहिए, वो सारी चीजें इस टूल से मिलती है। बट उसके लिए पीछे की जो नॉलेज है that has to be great knowledge you should have, मतलब आपको हर तरह की पद्धति के बारे में समझ होनी चाहिए टू अप्लाई दिस।
जी मैम।
जी
ठीक, थैंक यू।
जी, और किसी का सवाल?
Hello ma'am.
हाँ जी,
मैम एक बार बताइए इसमें क्या क्या देख सकते हैं, क्या क्या हमें यहाँ पर प्रेडिक्शन पता लग सकती है।
एक बात बताओ अग-, आज्ञापाल जी, आपने तो लाल किताब करी हुई है, उसके बाद तो आप सब कुछ ही देख सकते हो इसमें।
हाँ जी वो तो ठीक है, लेकिन मैं ये पूछना चाहता हूँ कि प्रेडिक्शन क्या क्या इसमें हो सकती है।
देखो प्रिडिक्शन इसमें जिंदगी की हर पहलू जो हम जिससे गुजरते हैं, शादी, बच्चा, अम, द-, हमारी रिलेशनशिप, हमारा पैसा, हमारा व्यापार, हम क्या कर, करें क्या ना करें, हमें कौन सा टाइम अच्छा होगा, क्या टाइम बुरा होगा। इसमें एक चीज और आती है जो हमारा अंत भी दिखाती है कि भाई हमारा अंत कब होगा, कब होगा वो अंत, कि भाई जब हमारे किसी इस पद के ऊपर इस ग्रह का, अ, वेध आ जाएगा तो हमारा दुनिया से बाय बाय का टाइम है। तो ये सारी चीजें हम इस चक्र से देख सकते हैं।
ये डेट ऑफ बर्थ से अ, पता चलता है कि अपना प्रश्न कुंडली से, ये वाली जो एस बी सी
इसको हम दोनों तरीकों से देखते हैं, हम डेट ऑफ बर्थ से भी देखते हैं, प्रश्न कुंडली से भी देखते हैं।
जैसे केपी देखते हैं वैसे ही ना।
एग्जैक्टली।
ओके। वैसे मेरा जो केपी का टूल है ना, तो वो अलग चीज है, ये अलग चीज है।
के, केपी का इसमें हम केपी को इसमें हम ऐड करते हैं, जैसा कि मैंने अभी शुरू में कहा कि लास्ट की दो क्लासेस जो होंगी वो मैं आपको केपी में कैसे इस्तेमाल करना है वो बताऊँगी। That is, that is a bonus in this class कि, अ, बाकी जो है इट्स, इट्स अ फुल, अ, अपने, अपने आप में ही फुल एस्ट्रोलॉजी का ये साइंस है।
हम्म।
ठीक है,
Okay ma'am, thank you.
चलें अभी इस स्लाइड को समझते हैं। अ, इसके अंदर टोटल हमें 81 स्क्वायर्स दिए हुए हैं। अगर आप यहाँ पे ऊपर ईस्ट जहाँ लिखा है वहाँ पे ए लिखा है, उसमें नंबर 1 से लेके आप बीच में आ जाओगे तो यहाँ एकदम centre of this, uh, square we have 81। तो बेसिकली सारी हमारी जिंदगी जो है वो 81 स्क्वायर्स में इट इज ऑल कनेक्टेड। मतलब कि वी, um, आवर लाइफ Birth till the death of a human is all connected with this 81 squares and 28 nakshatras. जो ये ऊपर की आप देख रहे हो, अश्विनी, भरणी, कृतिका, रोहिणी, मृगशिरा, अद्रा, पुनर्वसु, पुष्या, अश्लेषा, मघा, पूर्व फाल्गुनी, उत्तर फाल्गुनी, हस्ता, चित्रा, और ये जो है आपका स्वाति, विशाखा, अनुराधा, ज्येष्ठा, मूला, पूर्वषाढ़ा, उत्तराषाढ़ा, अभिजीत, श्रवणा, धनिष्ठा, शतभिषा, पूर्व भाद्र, उत्तर भाद्र और रेवती। तो ये जो नक्श 28 नक्षत्र हैं, इन्हीं का खेल है SBC. It only plays on the nakshatra theory. Then अब उन्होंने देखो इसमें चार दिशाएं भी दी हुई हैं। The top one is the east. East के बाद we come in the south, because ये जो ईस्ट, जैसे आपने देखा होगा कि नॉर्थ uh, से आपको फर्स्ट चक्र, फर्स्ट नक्षत्र मिलता है, दैट इज अश्विनी, और उसके बाद वो ईस्ट में साइकिल मूव होती है and then it comes toward south, south से वेस्ट आता है और वेस्ट से फिर ईस्ट को थोड़े से नक्षत्र कनेक्ट होते हैं। The Sarvatobhadra Chakra is moving into the right direction, like a right side direction में मूव करता है। हमारी वैदिक की कुंडली जो है वो लेफ्ट में मूव करती है, हिंदू सॉरी नॉर्थ नॉर्दर्न जो चार्ट है, whereas the southern south का जो चार्ट है that is the houses are fixed, only planet moves in that. Then uh, हमने ये देखा कि भाई ईस्ट डायरेक्शन में देयर इज नंबर टू से नंबर एट तक जितने नक्षत्र हैं वो कौन कौन से नक्षत्र ईस्टर्न डायरेक्शन के हैं, दैट इज कृतिका, रोहिणी, आपका मृगशिरा, अद्रा, पुनर्वसु, पुष्य, अश्लेषा। अब अगर इफ यू सी कि भाई इसके अंदर कौन सा ऐसा प्लैनेट है जो इसमें नहीं आता, यानी ईस्टर्न डायरेक्शन में कौन सा ऐसा प्लैनेट है जो नहीं आता, अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो we don't have Ketu in this. Ketu एक ऐसा आ, आपका साउथ नोड का एक पॉइंट है इन द यूनिवर्स जो इसके अंदर जिसका नक्षत्र यहाँ नहीं पड़ता ईस्ट साइड पे। देन आप साउथ में, साउथ को जाओगे तो आपको जो नक्षत्र आते हैं वहां से आपका केतु से स्टार्ट होता है और गुरु पे जाके खत्म होता है। मघा है, पूर्व फाल्गुनी है, उत्तरा उत्तरा फाल्गुनी है, हस्ता है, चित्रा है और आपका स्वाति है और विशाखा है। अब इसके अंदर आपके जो है दो प्लैनेट्स नहीं आते साउथ की डायरेक्शन में, एक तो शनि नहीं आता और एक जो है आपका बुध नहीं आता। ये बहुत बारीकी का पॉइंट है एंड आई गेस कि ये जो पॉइंट जो मैं आपको बता रही हूँ ये ऐसा पॉइंट है कि this can give you many ideas in your predictions which is which can help you in predicting somebody कि when they say कि भाई मेरे को किस दिशा में रहना चाहिए जाके, मुझे कौन से घर की दिशा सूट करेगी या मुझे कौन सी कंट्री सूट करेगी अगर मैं बाहर जाता हूँ। हम ये कह देते हैं अरे तुम बाहर जाओगे, वो पूछेगा बाहर मैं कहाँ जाऊंगा, तो वो जो बाहर जाने का कहाँ जाऊंगा उसका आंसर भी आपको एसबीसी बड़े आसानी से दे सकता है, बिकॉज ये जो है ये, ये जो इसका एक पार्ट जो है वो मुंडेन एस्ट्रोलॉजी या देश काल परिस्थिति या जो देश हैं जिस जिस दिशा में, वहां से भी आपको नक्षत्र को आप उनको रिलेट कर सकते हो। फिर हम नीचे देखते हैं कि भाई हमारे पास विशाखा के बाद नीचे की जो वेस्ट की जो लाइन है उसमें जो नक्षत्र आते हैं उसके अंदर अनुराधा, ज्येष्ठा, मूला, पूर्वाषाढ़ा, उत्तराषाढ़ा, अभिजीत, बहुत छोटा, बहुत बहुत माइन्यूट वाला ये नक्षत्र है, बहुत कम ह्यूमंस को यूज करने को मिलता है, और, और उसके बाद श्रवणा। इसके अंदर जो नीचे का जो वेस्टर्न डायरेक्शन है इसके अंदर आपको कौन से प्लैनेट्स हैं जो मिसिंग है, जो नहीं आते, वो वेस्ट की डायरेक्शन में जो प्लैनेट्स नहीं आते वो उसके वो हैं आपके मंगल है और राहु है, वो आपको यहाँ पे नहीं मिलता। तो यानी आप देखोगे हर दिशा में कोई दो प्लैनेट्स जो है मिसिंग है। ऐसे ही जब हम नॉर्थ की तरफ जाते हैं, नॉर्थ में हमारा जो है वो हमें मंगल और राहु मिलते हैं, वो ऐड हो जाते हैं वहां पे। पूर्व फाल्गुनी, उत्तरा, उत्तरा, पूर्व भाद्रपद और उत्तरा भाद्रपद, रेवती और अश्विनी और भरणी। अब यहाँ पे जो नक्षत्र, जो प्लैनेट्स मिस होते हैं नॉर्थ में, दैट इज जुपिटर मिस होता है नॉर्थ में, और उसके बाद जो है जुपिटर के साथ एक प्लैनेट हमारा और मिस होता है, दैट इज कि भाई, हाँ जी, हाँ, जुपिटर एंड चंद्रमा हमारा, सॉरी सूर्य,
मैम सूर्य और चंद्रमा। मैम सूर्य चंद्रमा। मैम सूर्य और चंद्रमा। मैम जुपिटर तो है, सूर्य और चंद्रमा नहीं होगा। जी मैम।
हाँ जुपिटर जो है, हाँ जुपिटर है वो लास्ट में, सूर्य और चंद्रमा नहीं आता नॉर्थ में।
जी।
तो अगर आप ये देखोगे कि भाई जहां जुपिटर नहीं है वेस्टर्न की साइड में, आप देखोगे कि जुपिटर नहीं है। देखा आपने कि वेस्ट की साइड में जुपिटर नहीं है हमारे पास।
जी मैम।
अच्छा, अब जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं वो बड़ी फॉरवर्ड है, they are not going with their culture और ट्रेडिशंस, करेक्ट? गलत हूं कि मैं सही हूं?
मैम।
Yes ma'am.
जी मैम। जी मैम।
एग्जैक्टली। तो जो वेस्टर्न कंट्री आ, ये मिलेगा, वो वहां की जो कंट्रीज रहेंगी उसमें आपको उन प्लैनेट्स के तत्व भी मिलेंगे। तो इस तरीके से आप काफी सारी चीजें जो हैं वो आप समझ सकते हो। So we can relate this to the five elements of a person, of a country, of somebody, कि भाई आप उसको मदद करना चाहते हो, कौन सा तत्व उसको मिसिंग है, तो यहाँ भी आप इसको यूज कर सकते हो।
फिर उसके बाद ये जो हमारे नक्षत्र खत्म होते हैं तो आप कॉर्नर में अ, छोटा अ, बड़ा आ और नीचे के कॉर्नर में छोटी ई और बड़ी ई की आ, मात्रा देख रहे होगे। तो इसका वेद जब होता है तो जैसे मेरा नाम है नीति, तो न, न मेरा जो है वो आ, स्वर हो गया, और जो मेरा ई जो आता है नी, जो मेरे को बड़ी ई की मात्रा वो 25 नंबर पे जो 25 बॉक्स में डबल ई लिखा है, वो मेरा जब वेद होगा तो मेरे पहले के उस पे वेद होगा तो वो मेरे पे इफेक्ट आएगा, क्योंकि जिस, जिस ध्वनि से मुझे बुलाया जाता है वो ध्वनि जो है वो दूषित हो रही है, तो तब जो है मेरा, मेरी सेहत खराब हो सकती है या मेरे को किसी एक्सीडेंट का सामना कर, करना पड़ सकता है। तो ये जो कॉर्नर वाले जो वेद हैं ये अलग तरीके से वेद होते हैं जो कि आपको आगे समझ में आएगा। फिर आप ये देखो कि भाई अश्विनी नक्षत्र में जो हमारे आ, स्वर आते हैं वो कौन-कौन से स्वर आते हैं, चू, च, चो, और फिर एक जो लास्ट उसका चार पद है वो उसमें ल आता है। हर नक्षत्र जो है चार पदों में आ, बटा हुआ है, फोर चरण होते हैं उसके, और वो जो फोर जो उसके लेवल्स होते हैं वो हर लेवल 3.20 डिग्रीज का होता है। फिर इसके बाद अगर आप देखोगे कि वॉवल कौन-कौन से हैं हमारे, अ, अ, ई, ई, उ, उ, ए, ए, ओ, ओ, री, री, अ, आ, जो ला के नीचे जो हलत लगती है अ, संस्कृत और हिंदी में, ली, री, ई, तो कोई भी मात्रा जो हमारी आती है वो सारी इसके अंदर आ जाती है। फिर 34 से 35, अ, तो 34 से 56 जो हैं वो कॉन्सोनेंट्स हैं जिसके हमारे वर्ड्स बनते हैं। तो अगर हम देखें कि रिलायंस फॉर एग्जांपल 45 वाले में आप री देख रहे हो, फिर रिलायंस, तो री के साथ जो है ल, रिली, तो ये जो री का ये जो ऊपर जो आपको वॉवल आ रहा था, जो आ, एल आर आई का जो वॉवल था, तो आप ये देखोगे कि रिलायंस के ऊपर 45 आया और यहाँ पे 57 आपको मिला। तो ये जो दो आ, आपके जो हाँ, ये बॉक्सेस हैं, अगर ये वेद होते हैं किसी ऐसे प्लैनेट से जो आ, खराब प्लैनेट्स हैं, जो एसबीसी में खराब माने जाते हैं, तो आप रिलायंस के ऊपर प्रॉब्लम आ सकती है। फिर उसके बाद जो है हमें बीच में जो अगर आप ये देख रहे हो साइंस, ये हमारे स्टार साइंस है कि भाई एरीज, टॉरस, ये सारे स्टार साइंस यहाँ पे बैठते हैं। अब वो जो स्टार साइंस का जो बॉक्सेस हैं वो आपके चलते हैं 58 से लेके अप टू सेवन, फिफ्टी, 58 से लेके अप टू 72 तक। उसके बाद जो बीच के जो बॉक्सेस हैं, पांच जो तिथियां आती हैं हमारी कि भाई हम कौन से दिन पैदा हुए और क्या डेट्स होंगी तिथियों की, और कौन सी तिथि का कौन से ग्रुप की वो तिथि पड़ती है, जैसे नंदा, रिक्ता, पूर्णा, भद्रा और जया। तो इसमें नंदा तिथि और रिक्ता, पूर्णा, भद्रा और जया का क्या महत्व है और क्या उनके बारे में हम, कौन सी तिथि हमारे लिए शुभ है, कौन सी तिथि हमारे लिए अशुभ है, वो सारी चीजें हमें ये बीच में से पता चलती हैं। और इन्हीं नक्षत्रों के ऊपर हम ग्रह देखते हैं। जब हम एसबीसी देखेंगे तो यहीं पे ये ग्रह बैठे होते हैं, कौन से चरण में ग्रह बैठा है, वो कहाँ से कहाँ देखेगा, तो वो सारी चीजें इसी चक्र में सारा का सारा लाइफ आपकी पूरी हो जाती है। आलोक जी आपका प्रश्न है, पूछें।
अ, मैम अभी आपने बताया था कि हर कोई डायरेक्शन में एक दो दो प्लैनेट्स मिसिंग है शायद, तो वो कहाँ से पता चला मतलब?
नक्षत्र, नक्षत्र मिसिंग है, मतलब उनके दो प्लैनेट्स के नक्षत्र मिसिंग होते हैं।
ओके। Okay okay okay.
हाँ, वो एक तरीका है आपका समझने का कि भाई वेस्टर्न कल्चर क्यों इतना एडवांस है, भाई वहां पे क्या मिसिंग था।
ओके। तो मैम इससे, हाँ, नहीं नहीं, आप कंटिन्यू करिए।
ईस्ट में, हाँ जी, ईस्ट में जो है वो आप देखोगे कि जो ईस्टर्न साइड है वहां पे लोग जो है अपने कल्चर ट्रेडिशन से थोड़े ज्यादा जुड़े होते हैं। साउथ में आओगे तो साउथ में और भी ज्यादा हमारे जो आपको मंदिर हैवी मिलेंगे। फिर आप नॉर्थ की तरफ चले जाओगे, अप नॉर्थ एकदम, जैसे जो पहाड़ी इलाके हैं वहां पे भी जो लोग हैं वो काफी अपने कल्चर से जुड़े होते हैं। तो एक वेस्टर्न साइड एक ऐसी साइड आ जाती है जहां पे आप ज्यादा देखोगे कि भाई आ, ये लोग बहुत ज्यादा एडवांस मॉडर्न और ज्यादा समझते नहीं है चीजों को, कि वो सोचते हैं कि इट्स ऑल अ मिथ। तो वो सारी चीजें आपकी वेस्टर्न साइड से होती हैं। तो इस इस हिसाब से एक तरीका ये भी है कि भाई when you are giving prediction तो आपको पता चल जाएगा कि भाई वो कौन से नक्षत्र का इंसान है, तो उसका उसका जो मनोभाव है वो कैसा होगा। तो it's just a small point basically.
Okay. तो मैम इससे डायरेक्शन से तो हम वास्तु भी कर सकते हैं इससे?
Exactly, आप सब कुछ कर सकते हो।
ओके।
मैंने वही कहा ना, ये एक बार आपके हाथ लग गया तो आप अब बहुत कुछ कर सकते हो। वो आपकी क्रिएटिविटी होएगी कि आप उससे क्या क्या नहीं कर सकते।
और एक मैम छोटा सा क्वेश्चन था कि अगर हम वैदिक करते हैं या केपी करते हैं तो ह- उसमें हाउसेस रहते हैं, तो हर एक हाउस के कुछ सिग्निफिकेटर्स होते हैं, तो ये यहाँ पे कै- अगर यहाँ पे हाउसेस नहीं है तो ये चीज हम यहाँ पे कैसे देख सकते हैं?
अ, आलोक जी, वो जो बाद में जो दो क्लासेस होंगी ना, जैसे मान लो आपने जो सिग्निफिकेटर्स देखे, आप नक्षत्र को फॉलो करते हो ना,
हाँ हाँ।
ठीक है। अब मान लो कि मघा में शनि है,
ओके।
ठीक है, तो शनि केतु के नक्षत्र में है, ठीक है।
हम्म हम्म,
तो आपने देखा कि भाई शनि जब केतु के नक्षत्र में है तो मघा में कौन सी राशि पड़ी?
मैम मुझे पता नहीं।
तो मघा में जो राशि, देखो राशि क्या, एक तो राशि का जो प्ला, प्लैनेट रहता है हम उसको भी लेते हैं, उसका भी लेते हैं बैठना।
हम्म।
तो जब वो जिस भी खा नक्षत्र में बैठा होगा तो वो भी एक हाउस बन जाएगा ना आपका।
हाँ। ओके।
तो इस तरीके से आप देख सकते हो। मतलब आपको केपी भी यहीं पे समझ में आएगी, वैदिक भी यहीं समझ में आएगी, भृगुनंदी नाड़ी भी यहीं समझ में आएगी, हर चीज यहीं से सम, समझोगे आप।
ओके। ओके।
ठीक है।
ओके।
अब जब हम आगे देखते हैं कि भाई आपके जो साइंस हैं वो कौन से उसमें थे। अब शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष दो हमारे पास महीने के पार्ट आते हैं, जो कि एक से पंद्रह शुक्ल पक्ष चलता है और कृष्ण पक्ष जो है वो आपका सोलह से तीस, जो जिसको हम एक्चुअली में देखें कि भाई तीस दिन का महीना होता है, तो वो सिक्सटींथ डे से, जिसको हम पहले प्रतिपदा ही कहते हैं, वहाँ से वो स्टार्ट हो जाता है। फिर उसके बाद जो नंदा तिथि है, भद्रा तिथि है, उसका कैसा आपको वो मिलेगा। फिर हम देखेंगे कि सप्ता नाड़ी, कि भाई आप कौन सी नाड़ी में जन्मे हो, प्रचंड नाड़ी में हो, पवन में हो, देहन में हो, शोभ्या, नीर, जल, अमृत। तो इनका क्या मतलब आपके नक्षत्र पे क्या प्रभाव पड़ेगा, आप क्या कर सकते हो अपने लिए, ये सारी चीजें हम एसबीसी में देखते हैं। अब आज की क्लास से या जो भी मैंने अभी तक बताया, किसी का कोई सवाल है तो पूछ सकते हैं।
मैम इसमें so many modules in one chakra.
Yes, everything is in one chakra. So I guess कि uh, अ, मैं का- हाँ जी,
तो मैम एक लास्ट क्वेश्चन था कि इसमें आपने बताया कि आपको वैदिक और इसका भी नॉलेज होना चाहिए, तो वो किस लेवल तक होना चाहिए? अगर सिर्फ आपको बेसिक पता है तो भी आप कर सकते हो या फिर?
हाँ, बेसिक पता, बेसिक पता है तो भी आप आगे बढ़ सकते हो। बेसिक में आपको देखो पता होंगे ना, हाउसेस पता होंगे, आपको नक्षत्र की थोड़ी बहुत नॉलेज हो,
ओके। हम्म। हम्म। ओके।
ग्रहों को जानते हो, ठीक है, तो आप अगर ग्रहों को जानते हो, कुंडली देखना थोड़ा बहुत आपको आता है, so you can do it.
Okay.
जी ठीक है, तो आ, आज की क्लास हम यहीं पे एंड करते हैं and I hope to see you in the first class.
Next class Saturday को है मैम?
I guess कि हाँ सैटरडे ही होएगी। Uh, नहीं ये वाला सैटरडे नहीं, आई थिंक कि वो नवरात्रि में स्टार्ट हो रहा है। आई हाँ
नेक्स्ट सैटरडे मैम, मंडे को। मैम मंडे को तो क्लास ही है ना?
हाँ, तो वो आपको जो है आई थिंक ग्रुप में मैसेज आ जाएगा टीम से ना कि कब स्टार्ट होनी है क्लास। जी
Thank you so much ma'am.
Ma'am ma'am
हाँ जी,
मैम अगर मैं जैसे आपने बताया कि वैदिक की नॉलेज ले लेते हैं तो ये कर सकते हैं, तो ये कर सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं?
हाँ जी, हाँ बिल्कुल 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 कर सकते हैं।
अच्छा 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 अच्छा, ठीक ठीक है मैम, थैंक यू।
जी
हेलो, अच्छा मैम, आप इनके इसके अलावा और भी और भी कोई कोर्स सिखाते हैं?
हाँ जी, हाँ जी। आ, सर मैं केपी कराती हूँ, लाल किताब कराती हूँ, एसबीसी कराया है, और भी मुझे याद नहीं आ रहा मैंने कौन कौन से कोर्स कराए हैं, बट हाँ सीआईएल कराया है, एसबीसी पहले भी करवाया है।
Nakshatra candles and soap ma'am.
हाँ नक्षत्र कैंडल्स एंड सोप भी करवाया है।
Ma'am CIL क्या होता है?
और हाँ जी,
मैम सीआईएल क्या होता है?
CIL is a advance part of KP, मतलब कस्पल इंटरलिंक से हम और फर्दर डिवीजन्स में उतरते हैं। केपी में हम जो है सब लॉर्ड तक रहते हैं, उसमें हम सब सब लॉर्ड से आगे बढ़ते हैं।
Okay ma'am.
Thank you ma'am.
वो वो क्लास कब शुरू होगा मैम?
कौन सा?
सी I S L बोले।
सॉरी पुष्पा जी, मुझे क्लियर आवाज नहीं आई।
आ, वो कस्पल इंटरलिंक सब सब बोला था ना, वो
हाँ वो तो अभी नहीं आ रहा है, वो तो अभी टाइम लगेगा। अभी तो हमारी पहले आ, लाल किताब की जो हमने यात्रा शुरू करी है वो फिनिश होएगी ना। वो हाँ वो तो छह महीने अभी चलनी है वो यात्रा।
होने के बाद। ओके। Yes, okay.
जी ठीक है, तो मिलते हैं आपसे फर्स्ट क्लास में। I hope I was clear in the class. और इसमें कोई रेमेडीज पार्ट नहीं है, तो प्लीज कोई भी आप ये सोच के क्लास को ज्वाइन नहीं कीजिएगा। If you need a remedies, this is not the class for you.
Thank you so much ma'am, बहुत बढ़िया ma'am.
Thank you Anuradha ji, thank you,
Thank you ma'am.
thank you, thank you Dinesh ji.
Thank you ma'am.
I hope कि आप जो है नेक्स्ट एसबीसी के बैच में आ जाएं। तब तक आप अपना जो है थोड़ा सा वैदिक को थोड़ा भी जान लोगे तो it will be easy for you, क्योंकि मैं अगर आपको बोलूं कि हाँ आप आ जाएं क्लास में, so then it will be on my part, you know, it will be difficult for you to understand and I will not like that. कि मेरे को ये होता है कि हर स्टूडेंट कुछ ना कुछ सीख के निकले मेरे पास से।
Ji ji thank you.
जी
One second ma'am, I have already joined ma'am.
आ okay Pushpa ji, so will see you. हम लोग तो वैसे ही हफ्ते में चार दिन मिलते हैं पुष्पा जी।
Yes ma'am.
<laughs> ठीक है, ओके ओके, थैंक यू।